Hello friends, हमारे न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि एबॉर्शन पिल्स को लेने का सही तरीका क्या होता है या MTP kit को यूज़ करने की सही मेथड क्या होती है। MTP kit का यूज़ हम कब करते हैं, इसको यूज़ करने के बाद में पीरियड कब आते हैं, लेते समय क्या सावधानियां बरतना है और आपके पीरियड्स कितने दिन तक आ सकते हैं। साथ ही में आपको ये कंफर्मेशन कब करेंगे कि हमारा जो एबॉर्शन था, गर्भपात था, वो कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के माध्यम से। देखिए, आप एबॉर्शन पिल्स का यूज़ कब करते हैं? जब आपको अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है या आपको प्रेगनेंसी हो गई और आप अभी बेबी प्लान नहीं कर रहे, आप उस चीज़ के लिए अभी तैयार नहीं है, तो कोई भी व्यक्ति अभी से बेबी रखना नहीं चाहेगा, यानी कि उसको हम बोलेंगे कि अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई। ओके, अब अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई तो आपको डिटेक्ट कब होता है? जब आपका वन मंथ कंप्लीट हो जाता है, यानी कि आपका जो पीरियड आने वाला था वो डेट मिस हो गई, तभी पेशेंट को पता चलता है कि हाँ मेरा पीरियड इस बार मिस हो गया। और पीरियड मिस होने का क्या कारण होता है? तो सबसे पहले अगर आप फिजिकल हुए थे उस मंथ में तो पेशेंट सबसे पहले प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखता है। ओके, अब प्रेगनेंसी टेस्ट आपने करके देखा, उसकी दोनों लाइनें डार्क आ रही है, यानी कि सी भी डार्क आ रही है और टी भी डार्क आ रही है प्रेगनेंसी टेस्ट की। ठीक है, अब आप उसके बाद आपको क्या करना है कि अगर आ, हो सके तो अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करें, अल्ट्रासाउंड करवा ले। अल्ट्रासाउंड में अगर सब कुछ ठीक रहता है तो आप डॉक्टर को अपनी प्रॉब्लम बता करके अबॉर्ट करवा सकते हैं। ठीक है, क्योंकि अर्ली स्टेज रहती है तो मेडिसिन से भी आपका एबॉर्शन कंप्लीट हो जाता है। आ, कुछ ही केसेस ऐसे होते हैं जिसमें कि इनकम्प्लीट एबॉर्शन की प्रॉब्लम सामने आती है, यानी कि जिन लोगों के पीरियड्स खुल के नहीं आते तो उनको ये समस्या होती है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसको लेने का सही तरीका क्या होता है। कोई भी एबॉर्शन पिल्स में पांच टैबलेट होती है, जिससे कि अनवांटेड हो, चाहे मिफेजेस्ट हो, चाहे क्लियर किट, सेफ्टी किट या खुशी एमटी किट, और भी कई मार्केट में अवेलेबल होती है। सबका नाम अलग अलग होता है, बट अंदर का जो कंपाउंड होता है, कॉम्बिनेशन होता है, वो सब सेम होता है। इसमें पांच टैबलेट होती है, एक मिफेप्रिस्टोन होती है और चार मिसोप्रोस्टल होती है। ठीक है, अब सबसे पहले हम मिफेप्रिस्टोन को लेते हैं, यानी कि हम अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो आपको फर्स्ट डे, यानी कि जिससे कि आप एक तारीख को ले रहे हैं, ठीक है, तो एक तारीख को आपको बड़ी वाली टैबलेट यानी कि फर्स्ट डोज लेना है मिफेप्रिस्टोन का। ठीक, उसके बाद में दो तारीख को गैप देना है, तीन तारीख को दो टैबलेट आपको मॉर्निंग में यानी कि आठ बजे लेना है और दो टैबलेट आप चार घंटे के बाद में फिर से ले सकते हैं। देखिए, ये आ, इनको हम कई मेथड से यूज़ कर सकते हैं।
कई लोग आपको twenty four twenty four hours में भी ले सकते हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व हॉर्स में करके भी ले सकते हैं, या फिर थर्टी सिक्स हॉर्स के बाद में भी हम ले सकते हैं, यानी कि छत्तीस घंटों के बाद में भी चार गोलियां हम एक साथ ले सकते हैं। पर चार गोलियां जो रहती है, चार मिसोप्रोस्टल की एक साथ लेने में पेशेंट को बहुत दर्द होता है। कहीं पेशेंट को आसानी दर्द हो जाता है तो कई कॉम्प्लिकेशंस भी पेशेंट को देखने को मिलते हैं। ओके, तो आपको कैसे लेना है, जिससे पहले दिन हमने बड़ी वाली टैबलेट यानी कि मिफेप्रिस्टोन के लिए एक दिन का गैप दिया, उसके अगले दिन यानी कि तीसरे दिन आपको दो टैबलेट मॉर्निंग में आठ बजे या दस बजे ले लेना है। फिर चार घंटे के बाद में दो टैबलेट और आपको ले लेना है। इन टैबलेट्स को आप मुंह में रख के डिज़ोल्व भी कर सकते हैं, यानी कि टंग पे रख के डिज़ोल्व करना है, या फिर आप पानी के साथ भी खा सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि दो टैबलेट आपको आपने टंग पे रख लिया, दो टैबलेट आपको वेजाइना में इंसर्ट कर लेना है, जिससे कि आपको अच्छे रिजल्ट मिले। अब आप जब चार टैबलेट्स यूज़ कर लेंगे तो उसी दिन आपको आपके पीरियड्स शुरू हो जाएंगे। पीरियड्स डिपेंड करते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी कितने लंबे टाइम की है। आ, मान लीजिए डेढ़ से दो महीने की प्रेगनेंसी है तो आपकी ब्लीडिंग सात आठ दिन तक चल सकती है। अगर डेढ़ महीने से ऊपर की प्रेगनेंसी है तो क्लोट्स आएंगे, यानी कि ब्लड के थक्के आएंगे। और अगर डेढ़ महीने से कम की है तो एक आध दो ही ब्लड के क्लोट आते हैं, ज़्यादा नहीं आते। कई पेशेंट का मैं कॉमनली सवाल होता है कि अगर चालीस दिन की प्रेगनेंसी है पेशेंट को और वो सोचते हैं कि हमें बड़े बड़े क्लोट आए, तो इतना पॉसिबल नहीं होता है। अगर चालीस दिन की प्रेगनेंसी है तो नॉर्मल पीरियड जितनी भी अगर ब्लीडिंग हो जाती है तो आपका केस क्लियर हो जाता है। अब आपकी ब्लीडिंग आ भी गई, पीरियड शुरू भी हो गए, पीरियड्स बंद भी हो गए, फिर आपको ये कैसे कंफर्म करना है कि हमारा एबॉर्शन कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ, तो फिर से आपको अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट करना है। ओके, फिर आपको अल्ट्रासाउंड करवाना है। अल्ट्रासाउंड में आ, पता चलेगा, यानी कि अल्ट्रासाउंड को हम सोनोग्राफी भी बोलते हैं। कई लोग को नहीं पता होता है कि अल्ट्रासाउंड क्या होता है, सोनोग्राफी क्या होती है। तो फिर से अल्ट्रासाउंड करके देखते हैं और उसमें पता चलता है कि हाँ आपका एबॉर्शन कंप्लीट हो चुका है। तो फिर पेशेंट को कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं होती। ओके, लास्ट में आप एक बार प्रेगनेंसी टेस्ट और करके देख लें। जब भी आपका पीरियड्स बंद होता है तो एक हफ्ते के बाद में फिर से हमें प्रेगनेंसी टेस्ट यानी कि जांच फिर से करनी चाहिए, ताकि हमें ये भी पता लग जाए कि हमारी बॉडी से बीटा एच सी जी हार्मोन्स का जो लेवल था वो अभी तक गया या नहीं गया। क्योंकि जब आप फर्स्ट में जब पीरियड मिस होता है तब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखते हैं तो हमारा प्रेगनेंसी टेस्ट की दोनों लाइनें डार्क होती। ओके, आ, पर जब हम एबॉर्शन पिल्स यूज़ कर लेते हैं उसके बाद में हमारे पीरियड्स आ जाते हैं। पीरियड्स आने के एक हफ्ते के बाद में, यानी कि पीरियड बंद होने के एक हफ्ते के बाद में जब हम प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं तो हमारा प्रेगनेंसी टेस्ट में कुछ अंतर आना चाहिए, यानी कि वो लाइट होना चाहिए, ठीक है। और अगर आप और आठ दस दिन के बाद में फिर से प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो वो नेगेटिव होना चाहिए, या बहुत लाइटली ये धीरे धीरे उसका लेवल गिरना चाहिए हमारी बॉडी से, ठीक है। नहीं तो फिर आप बीटा एच सी जी हार्मोन्स का टेस्ट करवा के भी आप देख सकते हैं कि हमारी बॉडी में बीटा एच सी जी हार्मोन्स का लेवल अभी तक कितना बना हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग हम आगे डिसाइड करते हैं कि आगे आपको क्या ट्रीटमेंट लेना है। एक बात और मैं कहना चाहूँगी, आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ही नई नई वीडियो मिलती रहे। और अगर आप अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट नहीं कर पा रहे, क्योंकि कई पेशेंट को कई प्रॉब्लम्स होती है, जैसे कई पेशेंट अनमैरिड भी होते हैं, कई पेशेंट घर से बाहर नहीं जा सकते हैं, और भी कई प्रॉब्लम होती है, तो आप हमारी भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके आपके मन में जो भी डाउट्स है वो आप हमसे बात करने के बाद में क्लियर कर सकते हैं, या फिर आपको कैसे हमें मेडिसिन यूज़ करना है हर चीज़ हम आपको क्लियर करवा सकते हैं। तो अगर आप चाहे तो हमारी अपॉइंटमेंट बुक करके भी आप हमसे बात कर सकते हैं। ओके, अब हम देखते हैं कि इनके बेनिफिट्स तो क्या होते हैं कि जब भी आप इस किट का यूज़ करते हैं तो आपकी Unwanted प्रेगनेंसी रिमूव हो जाती है, तो सबसे बड़ा बेनिफिट हमारे लिए ये होता है। साइड इफ़ेक्ट को अगर हम देखें इसके, तो साइड इफ़ेक्ट में आपको जैसे फर्स्ट वाली टैबलेट हम यूज़ करते हैं तो फर्स्ट टैबलेट लेने से, यानी कि मिफेप्रिस्टोन की लेने से आ, बहुत ही कम पेशेंट को ब्लीडिंग, पेट दर्द या वॉमिटिंग होती है, ठीक है। आ, पर जब हम फोर टैबलेट्स लेते हैं तो नॉर्मली सभी पेशेंट को पेट में दर्द होता है, किसी पेशेंट को बहुत तेज़ होता है, किसी को कम होता है, किसी को नॉर्मली होता है, ठीक है। अगर आपको बहुत तेज़ पेट दर्द होता है तो उस कंडीशंस में आप पेन किलर यूज़ कर सकते हैं, जैसे ब्रोफेन ले सकते हैं, क्रोसिन एडवांस ले सकते हैं, या फिर आप मेफ्टाल स्पास या ड्रोटिन, कोई भी एक टैबलेट आप पेट दर्द की ले सकते हैं, तो आपको पेट दर्द में आराम मिल जाएगा। ओके, अगर साथ ही में आपको उल्टियाँ भी होती है तो इस कंडीशन में भी आपको उल्टी की टैबलेट लेना चाहिए, जैसे कि आ, कई मार्केट में अवेलेबल होती है, ऑन्डेस्ट्रॉन होती है, वोमिकाइंड होती है, वोमिलास्ट होती है, ये सभी टैबलेट्स वोमिटिंग को रोकती है, ठीक है। आ, साथ ही में आपको एक बात का और ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आप ये एबॉर्शन पिल्स का यूज़ करते हैं तो आपको वॉमिटिंग नहीं होना चाहिए। कम से कम टैबलेट खाने के एक घंटे तक आपको उल्टियाँ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये टैबलेट उल्टी के साथ निकल जाती है और फिर बराबर काम नहीं करती। ओके, तो हमने जाना इस वीडियो के माध्यम से कि लेने का सही तरीका क्या होता है, लेते समय आपको क्या सावधानियां रखना है, क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, क्या बेनिफिट्स होते हैं, और आप कैसे कंफर्म कर सकते हैं कि हमारी प्रेगनेंसी टर्मिनेट हुई या नहीं हुई। ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।